Hello students, welcome to Competition Community's YouTube channel. Competition Community के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Pranjal Singh and I am the faculty of law in the Competition Community. और आज आप सभी स्टूडेंट्स के लिए मैं लेके आया हूं हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ में एक और वीडियो लेक्चर। आज हम बात करने वाले हैं एजुकेशन के बारे में। एजुकेशन, अगर एजुकेशन ना होता तो क्या आज हम इस टेक्नोलॉजी को डेवलप कर पाते जिसमें मैं और आप आज इस मीडियम से बात कर पा रहे हैं? अगर एजुकेशन नहीं होता तो क्या सत्या नडेला आज माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ होते? और अगर आज एजुकेशन ना मिली होती तो क्या सुंदर पिचाई गूगल के सीईओ बन पाते? एजुकेशन एक ऐसा शब्द जो हमें रोजमर्रा की जिंदगी में हमारे सुबह उठने से लेकर रात में सोने तक ना जाने कितने लेवल्स पे अफेक्ट करता है जिसका हमें अंदाजा भी नहीं। एजुकेशन एक ऐसा शब्द है जिसका महत्व जो लोग जानते हैं शायद उनको भी पूरी तरह से उसका महत्व नहीं पता कि हमें किन किन लेवल्स पे उसने किन किन एरियाज में हमें अफेक्ट किया है और वो रोजमर्रा की जिंदगी में हमें कितना हेल्प करता आ रहा है जिसका हमें रियलाइजेशन भी नहीं है। एजुकेशन जो कि ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में एक कॉमन सी चीज बन चुकी है। जब हम मानते हैं ऐसा कि एजुकेशन एक ऐसी चीज है जो हर इंसान के पास तो होती ही है, फर्क सिर्फ है उसकी क्वालिटी का। लेकिन अगर मैं आपसे कहूं कि आज भी हमारे सेक्शन ऑफ सोसाइटी ऐसी है जिसको एजुकेशन मिलना ही बहुत बड़ी बात है, उनके लिए एक सपना है कि उनको एक अच्छा टीचर आके केवल सिर्फ इतना बता दे कि ए बी सी डी या क ख ग पढ़ा कैसे जाता है। आज भी हमारी सोसाइटी में एक बहुत बड़ा तबका है जो कि इलिटरेट है और यहीं से हमें पता चलता है कि एजुकेशन के लाइन में हमारे पास कितनी डिस्पैरिटी है। आज इंडिया एक डेवलपिंग नेशन है, but still we are struggling on the field of education. और आज के इस वीडियो लेक्चर में हम बात करने वाले हैं एजुकेशन से रिलेटेड एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन की, जिसके बारे में बहुत ज्यादा चर्चाएं होती हैं, बहुत ज्यादा डिस्कशंस होते हैं और बहुत बड़ी-बड़ी बातें होती हैं। लेकिन एक्चुअल में ये ARTICLE हमारे लिए क्या लेके आता है और इस ARTICLE में हमें क्या पढ़ना चाहिए और क्या समझना चाहिए और रियल लाइफ में वो हमें कैसे इफेक्ट करता है, आज उसको हम समझने की कोशिश करेंगे। मैं बात कर रहा हूं Constitution Of India यानी कि भारत के संविधान के अंदर आने वाला इक्कीस आ, जिसको हम कहते हैं ARTICLE 21 ए के बारे में। 21 ए जो कि एक अमेंडमेंट से ऐड हुआ 2002 में, वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का एक one of the important provisions में से है और एक हमारा फंडामेंटल राइट भी है। तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हम समझने की कोशिश करेंगे right to education को, जो कि दिया हुआ है ARTICLE 21 ए के अंडर में। तो आज के इस वीडियो लेक्चर को आगे बढ़ाते हैं और जरा समझने की कोशिश करते हैं बड़े ही शॉर्ट तरीके से कि ARTICLE 21 ए बात किस बारे में करता है और हमारा रियल लाइफ इंप्लीकेशन इसके बारे में क्या है। इसके साथ ही साथ आज इस वीडियो लेक्चर में हम समझने की कोशिश करेंगे कुछ केस लॉज भी और साथ ही साथ हम कवर करेंगे right to education act को भी। चलिए अब जरा देखते हैं, ये ऐड हुआ था जैसा कि मैंने आपको बताया। ये जो हमारा सेक्शन है उस सेक्शन का नाम क्या है, उस सेक्शन का नाम है 21 ए। ये जो ARTICLE है वो 21 ए ARTICLE है, इसका मतलब ए यहां पे लगा हुआ है, that means ये एक अमेंडमेंट से ऐड हुआ है। और सबसे पहला पॉइंट हमारे लिए यही जानना जरूरी है कि एग्जिस्टेंस में आया कैसे। तो ये एग्जिस्टेंस में आया एटी सिक्स्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के द्वारा और उसके बाद ये ऐड हुआ 21 ए के बाद। 21 किसके बारे में बात करता है, ये बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, अगर आपको याद है तो आप मुझे बता सकते हैं। ये बात करता है right to life and personal liberty के बारे में। Right to life and personal liberty किसी इंसान की, जो कि बहुत ही वाइड है, शायद कॉन्स्टिट्यूशन में शायद ही कोई ऐसा आर्टिकल होगा जो इतनी बार इंटरप्रेट किया गया होगा जिसमें इतने सारे केस लॉज होंगे, और उसी के जस्ट बाद हम पढ़ते हैं right to education को, क्योंकि वो उसी का एक सब पार्ट भी कहा जा सकता है। उसके बाद ये right to education किसको मिलेगा? ये बात सच है कि हर एक नागरिक के पास एजुकेशन का अधिकार होना चाहिए, लेकिन ये बात भी जानना जरूरी है कि पहले किसको मिलना चाहिए अधिकार। सबसे पहले वो अधिकार उसको मिलना चाहिए जो अभी बच्चा है, जिसको सोसाइटी में एक लंबा समय व्यतीत करना है, जिसकी आगे की पूरी लाइफ इस बात पे डिपेंड करेगी कि उसका अभी का प्रेजेंट टाइम कैसा चल रहा है। इसीलिए पहला जो लॉ जो हमारे पास है वो ये है, 6 से 14 साल के बीच के बच्चों के लिए सरकार को फ्री में एजुकेशन देना है। ये कौन बोलता है? ये आर्टिकल 21 ए ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन बोलता है। अब बात आती है आर्टिकल 45 की। आर्टिकल 45 क्या है सर? सबसे पहले तो आर्टिकल 45 से आपको यह समझना है कि ये एक फंडामेंटल राइट नहीं, ये एक डीपीएसपी है, directive principle of state policy. अब आर्टिकल 45 भी बात करता है कि सरकार को इंश्योर करना है कि एजुकेशन दी जानी चाहिए, लेकिन इस अमेंडमेंट के बाद इसको क्या किया गया, इसी से कुछ प्रोविजंस को आप समझ सकते हैं लेके क्या किया गया, 21 ए को बनाया गया और उसको एक फंडामेंटल राइट के रूप में देखा गया। आगे बढ़ते हैं। अब हमारे पास एक केस है जिसको हमें समझना बहुत जरूरी है। ये केस है 1992 का। 1992 के इस केस में क्या हुआ, सबसे पहले केस का नाम देख लेते हैं, Mohini Jain versus state of Karnataka. Supreme Court held that RTE at all level is a fundamental right flowing from article 21। ये पहली बार था 1992 में जब सुप्रीम कोर्ट ने केस में ये ऑब्जर्वेशन दी कि right to education जो है वो क्या है, एक फंडामेंटल राइट है। अब यहाँ पे अगर सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया है कि right to education एक फंडामेंटल राइट है, तो इसका मतलब ये है कि उसको कॉन्स्टिट्यूशन के फंडामेंटल राइट में होना चाहिए उस पोर्शन में, पार्ट 3 में। वो अगर नहीं था, क्यों? क्योंकि वो तो आर्टिकल 45 में इसके बारे में डिस्कशन करी गई थी और स्पेसिफिकली इस प्रोविजन के बारे में भी बात नहीं करी गई थी, इसीलिए 21 ए एक अमेंडमेंट के थ्रू कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड हुआ। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। इसके बाद है हमारे पास एक और case, Unni Krishnan versus state of Andhra Pradesh 1993, यानी कि उसके ठीक एक साल बाद एक और केस आया। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला? इसमें सुप्रीम कोर्ट ने बोला, Supreme Court held that the right to education is a fundamental right flowing from article 21, but right to free education is available to the children until they complete age of 14 years. इसमें सुप्रीम कोर्ट ने यह बोला कि right to education तो एक फंडामेंटल राइट है, ये बात सही है, लेकिन राइट टू फ्री एजुकेशन यानी कि फ्री में एजुकेशन देना वो एक फंडामेंटल राइट है केवल उन बच्चों के लिए जिनकी उम्र 14 साल तक की है, यानी कि 14 साल से ज्यादा उम्र के लोगों के लिए ये राइट अवेलेबल नहीं होगा। After that the obligation of state to provide education is subject to economic capacity and development. इसके बाद यानी इस उम्र के बाद अगर एजुकेशन आपको किसी को प्रोवाइड करना है तो वो स्टेट की इकोनॉमिक कैपेसिटी के ऊपर डिपेंड करेगा और उसकी डेवलपमेंट के ऊपर डिपेंड करेगा। ठीक है सर। और एक हमारे पास तीसरा केस भी है। तीसरा केस आया 2011 में, जिसमें, जिसका नाम था state of Tamil Nadu versus K Shyam Sundar. इसमें सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला? Supreme Court held that the right to education should be extended to have quality education without discrimination on the ground of economic, social and cultural backgrounds.
ये क्या है? ये आपके आर्टिकल 21 में भी केस इस्तेमाल किया जा सकता है। क्यों? क्योंकि इसमें सुप्रीम कोर्ट ने यह बोला कि right to education का मतलब ये नहीं है कि आपने उनको उठाया और किसी भी स्कूल में बैठा दिया और कुछ भी पढ़ा दिया। इसका मतलब है कि आपको उनको क्वालिटी एजुकेशन देनी पड़ेगी, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है। Right to education means quality education. ठीक है सर, अब जरा आगे बढ़ते हैं और एक टाइमलाइन को देखते हैं ताकि हमें आइडिया लग जाए कि ये चीजें हैं कैसी। 1950 कॉन्स्टिट्यूशन आया था हमारा, इसी दिन लागू हुआ था। ठीक है सर, तो क्या हुआ 1950 में आर्टिकल 45 लागू हुआ, जो कि बात करता था किसके बारे में, उसने एजुकेशन के राइट को एक directive principle of state policy के अंडर में डाला, फंडामेंटल राइट में वो नहीं था। उसके बाद 1968 में, यानी कि 18 साल बाद क्या हुआ, डॉक्टर कोठारी, जो डॉक्टर कोठारी थे उनको क्या बनाया गया, उनको इंचार्ज बनाया गया एक कमीशन का जो कि एजुकेशन को डील करता था। और उन्होंने अपनी रिपोर्ट्स में यह बताया कि सर एजुकेशन से रिलेटेड हमारे पास कुछ नेसेसरी एक्ट्स को बनाने की जरूरत है और साथ ही साथ इसको एक फंडामेंटल राइट बनाने की भी जरूरत है। उसके बाद आया समय 1993 का, ये बात है 1968 की जब डॉक्टर कोठारी की रिपोर्ट्स आई 1993। उसके बाद या, याद करिए 1993 में क्या हुआ था, हमने जो केसेस पढ़े थे उनका ईयर है ये। Right to education was recognised as a fundamental right, right to education को एक फंडामेंटल राइट माना, किसने माना, सुप्रीम कोर्ट ने माना। Followed the right to life under article 21, जैसा कि मैंने आपको बताया राइट टू लाइफ जो कि आर्टिकल 21 में दिया हुआ है उसके अंडर में आएगा वो case of the Indian Constitution as per Supreme Court decision on the case of Mohini Jain versus State of Karnataka and Unni Krishnan. ये दोनों केस अभी हमने पीछे पढ़े थे, इन दोनों के बेस पे 1993 में क्या माना गया कि right to education एक फंडामेंटल राइट होगा। इसके बाद आया ईयर 2002, इसमें हमने क्या पढ़ा, आर्टिकल 21A was added to the Constitution as the part of the 86th amendment. 86th constitutional amendment जो आया उसने क्या ऐड किया, आर्टिकल 21A को हमारे भारतीय संविधान में ऐड किया और ये बोल दिया कि अब से राइट टू फ्री एजुकेशन दिया जाएगा उन सभी बच्चों को जिनकी उम्र 6 साल से 14 साल के बीच में होगी। और आखिरी में 2000 जो है हमारा समय जो यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिख रहा है, असल में इसको हम कर देते हैं 2009। क्यों? क्योंकि the right of children to free and compulsory education act 2009, यानी कि जो ये RTE का एक्ट आया ये कब आया, 2009 में आया, जो आज भी इंप्लीकेट है, जिसके बारे में हम अगली स्लाइड में पढ़ने वाले हैं। कौन सा एक्ट है सर ये? ये एक्ट है right of children to free and compulsory education, जिसको हम RTE एक्ट भी कहते हैं शॉर्ट फॉर्म में। कभी भी कंफ्यूज मत होइएगा, RTE एक्ट अलग है और आरटीआई एक्ट भी अलग है। खैर आगे बढ़ते हैं और अब हम समझने की कोशिश करते हैं RTE एक्ट के कुछ इंपॉर्टेंट प्रोविजंस के बारे में या कुछ मेन फीचर्स के बारे में जो आपको पता होने चाहिए इस आर्टिकल के बेस पे, क्योंकि इस आर्टिकल के साथ साथ कई बार सवाल पूछा जा सकता है right to education act के बारे में भी। सबसे पहली बात क्या है, it provides for appointment of appropriately trained teachers. ये क्या बताता है, ये अपॉइंटमेंट के बारे में जिक्र करता है, अप्रोप्रिएटली ट्रेन्ड टीचर्स, ऐसे टीचर्स जो कहीं भी ऐसे अगर आप बच्चे को फ्री में पढ़ा रहे हैं इसका मतलब ये नहीं कि आपने कोई भी टीचर लाके दे दिया, वो टीचर इतना एफिशिएंट होना चाहिए कि वो अपने पढ़ाने में बहुत बेस्ट रिजल्ट दे पाए। तो ऐसे अप्रोप्रिएटली ट्रेन्ड टीचर्स को ट्रेन किया जाएगा और उनका अपॉइंटमेंट किया जाएगा बच्चों को पढ़ाने के लिए। ये एक्ट कुछ चीजों को प्रोहिबिट करता है। क्या क्या चीजें हैं? फिजिकल पनिशमेंट, जैसे आप लोग अपने टाइम पे आपको याद होगा, अगर आप लोगों के स्कूल में ऐसा होता होगा कि कान पकड़ के खड़ा करा दिया, हाथ ऊपर करके खड़ा करा दिया, है ना, नील डाउन करवा दिया या उठक बैठक करवाई, ये सब चीजें गलत है। तो ये सब चीजों को ये प्रोहिबिट करता है एक्ट। और साथ ही साथ मेंटल हरासमेंट। मेंटल हरासमेंट क्या होता है सर? आप जो क्लास में खड़े होकर बच्चों को, आप लोगों को बोला जाता होगा स्कूल में कि तुम कुछ नहीं कर पाओगे या तुम फेल हो जाओगे, तुम्हारे से जैसा मैंने आज तक बेवकूफ बच्चा नहीं देखा तुमसे ज्यादा, ये सब चीजें मेंटल हरासमेंट के अंडर में आती हैं। उसके बाद आया बी। बी क्या कहता है? Screening procedure for admission of children. ये क्या बता रहा है? स्क्रीनिंग प्रोसीजर। ये क्या प्रोहिबिट कर रहा है? स्क्रीनिंग प्रोसीजर को। अब ये क्या प्रोसीजर होता है सर? ये एक्ट के हिसाब से आप कभी भी कोई बच्चा जो rte के तहत यानी right to education के तहत किसी स्कूल में एडमिशन लेने आया है, आप उसका कोई स्क्रीनिंग प्रोसीजर नहीं करेंगे कि बेटा पहले आप एबीसीडी सुनाओ या आप कितने अच्छे हो पहले मैं चेक करूंगा फिर आपको एडमिशन दूंगा। कोई भी बच्चा जो 6 से 14 साल के बीच में है उसको एडमिशन दिया जाएगा, कोई स्क्रीनिंग प्रोसेस उसको गुजरने की जरूरत नहीं है। कैपिटेशन फी, किसी भी प्रकार की फीस नहीं दी जाएगी। कोई भी प्राइवेट ट्यूशन जो कोई टीचर ले रहा है उसको भी क्या करता है, ये प्रोहिबिट करता है, यानी कि जो स्कूल के टीचर है वो प्राइवेट ट्यूशन नहीं ले सकते। और running of schools without recognition, यानी कि जो नॉन रजिस्टर्ड स्कूल्स हैं उनको भी प्रोहिबिट करता है ऑपरेशंस करने से। आगे बढ़ते हैं, और भी दो फीचर्स हैं हमारे पास। Right of children to free and compulsory education till completion of elementary education in a neighbourhood school. Elementary education यानी कि जो बेसिक 10वीं तक की एजुकेशन होती है, उतनी एजुकेशन जब तक किसी बच्चे को ना मिल जाए तब तक के लिए उसको क्या किया जाएगा, स्कूल में पढ़ाया जाएगा इन द नेबरहुड स्कूल। क्योंकि इसका मतलब ये नहीं है कि वो बच्चा रहता है बिलासपुर में, आपने उसको रायपुर के किसी स्कूल में एडमिशन दिलवा दिया। कंपलसरी एजुकेशन का क्या मतलब है? Compulsory education means obligation of the appropriate government to provide free elementary education. अब कंपलसरी एजुकेशन का मतलब क्या है? उसका मतलब दिया हुआ है कि सबसे पहले तो आपको क्या देना है, फ्री एलिमेंट्री एजुकेशन देना है एंड इंश्योर कंपलसरी एडमिशन, उस बच्चे का एडमिशन आपको इंश्योर करना है। अटेंडेंस, वो बच्चा रेगुलरली एडमिशन लेने के बाद आ भी रहा है कि नहीं, ये जो उसको फ्री में सुविधा दी जा रही है उसका वो पालन कर रहा है कि नहीं, और अगर वो नहीं आ रहा है तो क्या रीजन है कि उसको स्कूल नहीं आने की वजह दी जा रही है। And completion of elementary education, और उस बच्चे ने अगर एक बार एडमिशन ले लिया तो सरकार को चुप नहीं बैठना है, इंश्योर करना है समय समय पे कि उसकी पढ़ाई सही से चल रही है और आखिर में उसने अपनी एलिमेंट्री एजुकेशन कंप्लीट करी कि नहीं करी। आगे बढ़ते हैं। It makes provisions for a non admitted child to be admitted to an age appropriate class. कोई ऐसा, ऐसा बच्चा जिसके एडमिशन सही समय पे नहीं हुआ था तो अपनी एज के हिसाब से जो भी अप्रोप्रिएट क्लास उसकी बनती है उस क्लास में उसका एडमिशन करा दिया जाए। It specifies the duties and responsibilities of appropriate government, local authority and parents in providing free and compulsory education. ये क्या बताता है? ये स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी, साथ ही साथ अथॉरिटीज की और साथ ही साथ पेरेंट्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या बनती है। तो आज का हमारा वीडियो जो कि था right to education article 21 ए के बारे में, वो यहीं खत्म होता है। अगर अभी भी आपके मन में कोई डाउट है तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। आई होप आपके दिमाग में ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। इसमें और कोई ऐसा इंपॉर्टेंट केस लॉ नहीं है और ये टाइमलाइन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पर्सपेक्टिव से, तो आप इसको ध्यान रखिएगा। मिलते हैं एक अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए all the very best and have a very good weekend. Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।